Hi everyone, good morning. So अभी आरू ब्रेकफास्ट नहीं की है, आरू अभी सो के उठ रही हैं और ब्रश वगैरह करके आ गई है।
And
और मैंने इनको पूछा कि इसको क्या खाना है, तो इसको कुछ नहीं खाना था, बस मिल्क लेना था। तो मैंने आरू को milk दे दिया है।
yeah, but
और ये अपना
but she give me dal chawal khichdi but she picked me at one time. Lots of clean mommy करने जा रही है और और वीडियो ज्वाइन करो।
हाँ।
Subscribe to our channel and click the bell button.
हम्म। तो अभी मैं आ गई किचन में और अपना क्लीनिंग करने के लिए। तो आज मैं मॉर्निंग का वीडियो मैंने शूट नहीं किया, मतलब कि ब्रेकफास्ट बनाते टाइम कि क्या मैंने ब्रेकफास्ट में बनाया, मैंने उस टाइम शूट नहीं किया क्योंकि ना बार बार थोड़ा सा आज मैं लेट हो गई और फिर जल्दी जल्दी मुझे लंच बनाना था और ब्रेकफास्ट बना के फिर पैक करके husband को देना भी था। तो और वीडियो बनाने में क्या होता है कि कैमरा बार बार इधर सेट करो तो फिर इधर सेट करो, तो उससे ना बहुत ज़्यादा टाइम लॉस होता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि अभी जल्दी से पहले लंच वगैरह बना के पैक करके दे देती हूँ, फिर क्लीनिंग के टाइम से फिर शूट करूँगी। तो इसलिए मैं आज मॉर्निंग का वीडियो मैंने नहीं बनाया। और फिर मेरा जो सुबह का वही जो डेली का रूटीन होता है साफ़ सफाई का, फिर मैं शुरू हो गई हूँ अपने साफ़ सफाई करना शुरू कर दिया मैंने। पहले तो मैंने किचन को क्लीन किया, किचन मेरा साफ़ हो गया, जो भी सुबह में बर्तन हुए थे और मतलब किचन पूरा प्लेटफॉर्म वगैरह सब कुछ मैंने क्लीन कर दिया। तो किचन साफ़ करने के बाद फिर मैं इधर आ गई लिविंग रूम में। यहाँ पे टेबल पे आरू ने नमकीन वगैरह गिरा दिया था रात में और काफ़ी गंदा हो गया था उस पर, तो इसलिए वही मतलब ज़्यादा कुछ नहीं करना था, बस उस पर नमकीन गिरा दी थी आरू, तो वही मैं उसको मैंने झाड़ दिया, क्लीन हो गया। और उसके बाद फिर मैं ये सोफ़े को, यहाँ पे जो सोफ़ा बेड है इसको भी थोड़ा सा इसका कवर सही कर देती हूँ, बाकी तो सब ठीक ही है। तो यहाँ पे ये भी ठीक हो गया, इसको मैंने सही कर दिया, झाड़ दिया। और इसके बाद फिर मैं रूम को सही कर लेती हूँ, बिस्तर को। तो यहाँ पे आ गई मैं बेडरूम में और यहाँ पे मैं बिस्तर को थोड़ा ब्लैंकेट को ठीक कर लेती हूँ। और बाकी तो बेडशीट वगैरह तो चेंज नहीं करना है क्योंकि अभी इसको मैंने कल ही चेंज किया था, तो बस इसको थोड़ा सा झाड़ना है। तो यहाँ पे मैं इसको भी ठीक कर देती हूँ और उसके बाद फिर मैं आगे का काम करूँगी।
तो ये हो गया मेरा बेडशीट भी मैं साफ़ कर ली इस तरह से। बेडशीट को भी देखिए मैंने झाड़ दिया। और आज मुझे वैक्यूम चलाना है क्योंकि कई दिन हो गया वैक्यूम किए तो आज मुझे वैक्यूम भी चलाना है क्योंकि नीचे मैट पे सब नमकीन वगैरह आरू गिराई है और वो टेबल पे भी गिराई थी तो उसको भी मैंने झाड़ के नीचे ही कर दिया है। तो वो सब पैर में लगेंगे तो इसलिए मुझे वैक्यूम करना है। तो बिस्तर को क्लीन कर दिया मैंने बिस्तर को झाड़ वाड़ के। फिर यहाँ पे मैं वैक्यूम निकाली और अब मैं वैक्यूम कर रही हूँ, वैक्यूम क्लीनर चला रही हूँ। तो पहले तो मैंने रूम से शुरुआत की है। पहले मैं रूम को साफ़ करूँगी, उसके बाद फिर लिविंग रूम में ले आऊँगी। छोटा सा रूम है तो ज़्यादा तो कुछ करना नहीं है। कि और छोटा सा रूम है, ऊपर से सामान रखा हुआ है दोनों साइड से तो इतना ज़्यादा कुछ साफ़ नहीं करना है। तो यहाँ पे इस तरह से मैं अपना वैक्यूम भी कर ले रही हूँ। मुझे तो झाड़ू करने में ज़्यादा ही अच्छा लगता है और क्योंकि ना अगर वैसे तो इसमें फ़र्श नहीं है, पूरे घर में मैट लगा दिया है इन लोगों ने, जिसकी वजह से डस्ट बहुत ज़्यादा आती है और मैट पे अगर कुछ गिर जाता है तो आप उसको हाथ से उठा भी नहीं सकते हैं, पूरा मैट में घुस जाता है। तो इससे मतलब है ना कि इसीलिए आप बार बार वैक्यूम छोटी छोटी चीज़ के लिए वैक्यूम करना पड़ता है और, और इसमें आप पोछा भी नहीं कर सकते हैं बार बार इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट भी आ जाते हैं। तो इसलिए मैट मुझे अच्छा नहीं लगता है और ये मैट ऐसा मैट होता है कि इसको आप धुल भी नहीं सकते हैं। तो इसीलिए मुझे ये मैट ना अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे हर जगह मैट पूरे घर में लगा देते हैं सब। अरे मतलब फ़र्श रहने देना चाहिए, अगर किसी को मैट की ज़रूरत रहे वो खुद अपना मैट लगा ले। बहुत ज़्यादा यहाँ पे ठंड भी नहीं पड़ती, हम जिस एरिया में रहते हैं, हम लोग मैरीलैंड में रहते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड भी मतलब ठंडी तो होती है बट स्नो नहीं होता है, तो उतना तो आदमी मैनेज ही कर लेता है। तो उसके बाद फिर ना मैं अपना वैक्यूम करने के बाद फिर मैं किचन में आ गई, क्योंकि यारू सुबह में उसने कुछ ब्रेकफास्ट नहीं किया था और बस केवल उसने मिल्क लिया था, मिल्क ड्रिंक की है वो। तो मैं सोचा उसके लिए मैं बना देती हूँ अंडे की भुजिया। तो सुबह में मैंने ब्रेकफास्ट में भी मतलब अपने हस्बैंड को भी मैंने लंच में अंडे की भुजिया ही बना के दी हूँ मैं, मैंने उनको पैक करके दिया। तो बट उसमें मैंने थोड़ा मसाला वगैरह उनके हिसाब से बनाया ना, तो वो सब तो आरू खाती नहीं है, आरू के लिए बिल्कुल सिंपल सा बनाना पड़ता है, विदाउट चिली और मसाले ये सब ना डाल के एकदम सिंपल वाला बनाते हैं। तो चपाती तो उसी में से मैंने सुबह ही बना दिया था, और बस ये मेरे को भुजिया यही बस बनाना है, क्योंकि आरू को खिलाना भी है ना, अभी मिल्क ही बस ड्रिंक की है। तो वही मैं यहाँ पे एक छोटा सा अनियन ली हूँ आरू के अकॉर्डिंग कि जितना उसको खाना है।
यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बस वही छोटा सा अनियन लिया था मैंने, उसको कट कर दिया और ऑयल गर्म हो गया है तो मैं उसमें अनियन डाल दी। और यहाँ पे फिर साथ में मैं थोड़ा सा अपने लिए चाय भी बना रही हूँ क्योंकि आ, मतलब काम करो ना, काम करने के बाद फिर चाय भी पीने का मन होता है। अभी तक मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया है, बस चाय पीने का मन हो रहा है तो मैंने साइड में अपने लिए चाय रख दिया है, दूध रख दिया है बॉयल होने के लिए। और इधर मैं आरू के लिए ये आ, वो बना देती हूँ, भुजिया भी बना रही हूँ, जो अंडे की भुजिया उसको भी बना दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैं दो एग का अंडे मतलब दो एग का भुजिया <laughs> बना रही हूँ, सॉरी दो अंडे एग बोल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये भुजिया रेडी हो गया है बच्चे के अकॉर्डिंग। उसको मतलब बिना चिली वगैरह कुछ भी ना डालो ना तो सिंपल सा बनाओ तो आरू को पसंद है, वो अच्छे से खा लेती है। तो ये तो फिर आरू का लंच बनाने के बाद फिर उसको खिला के और रेडी करके आरू को मैंने स्कूल भेज दिया था। और फिर मैं खुद जाके फिर शावर वगैरह मैंने लिया, अपना लंच वगैरह किया और तब तक हो गया शाम, मतलब तब तक हो गई शाम। और अभी शाम के बज रहे हैं चार और मैं आरू को लेने जा रही हूँ स्कूल से, मतलब बस स्टॉप से लेने जा रही हूँ। तो बस मैं जा रही हूँ जहाँ पे आरू की बस आती है। और ये मेरे घर के बगल का मतलब जो हमारे स्ट्रीट है इसका ये नज़ारा है। और साइड में देखिए ये वाइट फ्लावर लगे हुए हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अभी मतलब अब यही सारे मतलब पेड़ों से ग्रीन ग्रीन लीफ आ रही है ना तो बड़े अच्छे लगते हैं। और मतलब समर में बहुत ही अच्छा लगता है, नहीं तो विंटर आता है तो सब सूख जाता है। तो बस मैं जा रही हूँ आरू को लेने। और यहाँ देखिए आरू की बस आ गई है। तो ये है आरू की बस और ये बस स्टॉप है। यहाँ का बस स्टॉप पता ही नहीं चलता है कि बस स्टॉप है कि क्या ही है। तो बच्चे सब आ रहे हैं और उनके पेरेंट्स सब लेने आए हुए हैं। तो बच्चे लोग जा रहे हैं और आरू भी आ गई हैं। हमारी आरू आज बड़ी सैड लग रही है। तो यहाँ पे देखिए।
I'm so sweaty to warm.
Okay.
I got my jacket. Got my jacket.
Yo, you coming out?
Oh, look at this what happened to my sleeve. My sleeves got like Look how Mr. Albany did.
Okay.
Look, can you help me?
Miss Stephanie?
Yeah, Mr. Albany.
Okay, let's go.
Okay, let's play tag.
तो आरू आ गई है घर पे और फिर इनका मैंने हैंड वॉश वगैरह किया और इनके कपड़े चेंज करने के बाद फिर आरू को मैंने दे दिया है, स्नैक्स दे दिया है। और यहाँ पे मैंने इनको दिया है चिकन नगेट्स और साथ में मैं मिल्क दी हूँ। तो यहाँ मतलब हम लोग ना आरू को नगेट्स बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं कभी कभार फ्रोज़न ला के रखी रहती हूँ। वैसे ज़्यादातर फ्रेश देने की कोशिश करती हूँ, बट कभी कभार रख लेती हूँ कि अब अगर वो कभी जिद करने लग जाए तो फिर दे दें। और उसके बाद फिर ना मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ चाय। और चाय के साथ में मैं डिनर का भी अपना मतलब डिनर की भी प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने अनियन जो है ना कट करके रखा था, तो ये जो हैंड चॉपर होता है ना तो उसमें मैं अनियन चॉप कर रही हूँ। तो आज मैं डिनर में बनाऊंगी न्यूट्रेला की सब्जी। तो न्यूट्रेला को मैंने पहले ही भिगा के रख दिया है और एक साइड में न्यूट्रेला को भिगा के रख दी हूँ और अनियन को मैंने चॉप कर लिया। और उसके बाद फिर मैं एक टोमेटो भी मैंने लिया हुआ था, तो उसको भी मैं यहाँ पे इस तरह से मैंने चॉप कर लिया। तो जो ये हैंड चॉपर है ना, मुझे मेरा फेवरेट है, मुझे बहुत ही ज़्यादा ये पसंद है। मैं जब से मैंने इसको लिया है मैं इसको रेगुलर यूज करती हूँ। बहुत अच्छा होता है, बहुत जल्दी मतलब बहुत अच्छा काम करता है, बहुत जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पे मेरा जो है ना मतलब जो मेरी सब्जी थी वो कट के रेडी हो गई है, सब रख के मैंने रख दिया था करके। तो अभी मैंने देखा कि अभी मेरे हस्बैंड आए नहीं, उनको लेट हो रहा है, पाँच बज गया है, अभी तक नहीं आए। तो इसलिए मैंने सोचा कि तब तक मैं सब्जी ही बना लेती हूँ, क्योंकि ना अब चाय साथ में ही पियेंगे, अकेले क्या चाय पियो, तो मैं हस्बैंड का वेट कर ले रही हूँ। तो अभी उनको लेट होगा, तो इसलिए मैंने सोचा तब तक कि सब्जी बना लेती हूँ। तो पहले मैंने जो न्यूट्रेला भिगा के रखा था उसको मैंने ऑयल में फ्राई कर लिया। तो फ्राई करके मैं उसको निकाल ली और उसी ऑयल में फिर मैं ये मैंने जो पोटैटो कट करके रखा हुआ था उसको भी यहाँ पे इस तरह से फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये देखिए पोटैटो फ्राई हो गया है और अब हम इसको निकाल लेते हैं। और अब हम इसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला और थोड़े से कुछ ये खड़े मसाले हैं इसको मैंने ऐड कर दिया और ये इनका कलर हो गया है चेंज। तो अब मैं इसमें अनियन जो मैंने चॉप करके रखा था तो ये अनियन इसमें ऐड कर दे रही हूँ और अनियन को भी अब अच्छे से फ्राई करूँगी मैं। तो पहले तो इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देते हैं। और अब मैं इसमें ना डाल रही हूँ थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट, ये रेडीमेड है, तो इसको भी इसमें मिक्स कर देती हूँ। मिक्स कर देते हैं अच्छे से इस तरह से इसको। और अब मैं इसको ढक दूंगी और ब्राउन होने का वेट करूँगी।
तो ये देखिए अनियन बिल्कुल अच्छे से ये देखिए ये ब्राउन हो गया है। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी टोमेटो, जो मैंने टोमेटो चॉप करके रखा हुआ था। तो ये देखिए ये टोमेटो मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ और थोड़ा सा ऊपर से सॉल्ट ऐड कर दे रही हूँ कि ताकि ये बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने मिक्स कर दिया। मिक्स करके अभी मैं इसको ढक के पकाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इसको तीन चार मिनट ढक के पकाया तो ये सॉफ्ट हो गया है। और अभी मैं इसमें ऐड कर दी मसाला, जो बेसिक मसाला होता है वही मैंने इसमें ऐड किया है। और उसके बाद मैंने डाल दिया पानी और मसाले को अच्छे से भुनेंगे। तो पाँच छः मिनट बाद फिर मैं आ, मैंने कैप को हटाया और देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, बहुत अच्छे से भुन चुका है। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी ऐड करने के बाद फिर मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने न्यूट्रेला और ये पोटैटो मैंने जो फ्राई करके रखा था। तो यहाँ पे इस तरह से मैं इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूँगी और थोड़ा सा वाटर और ऐड करूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा वाटर और ऐड कर दिया और इसको मिक्स करके अभी ढक के पकाऊँगी। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हमने सारी चीज़ों को फ्राई कर ली है ना, तो पोटैटो हमने फ्राई किया हुआ है तो बहुत जल्दी हो जाएगा। तो अब मैं इसको ढक दे रही हूँ। तो ये देखिए पाँच छः मिनट बाद फिर से मैं कैप हटा रही हूँ। तो देखिए मेरी सब्ज़ी बन के एकदम से रेडी हो गई है। मुझे थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए था तो इसलिए मैं इस यहाँ पे ग्रेवी डाली हूँ, और नहीं तो आप सूखी सब्ज़ी बनाओ। और ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, बहुत अच्छा होता है। और ऊपर से थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ डाल दीजिए तो सब्ज़ी देखने में और अच्छी लगेगी। और उसके बाद हमारा खाना वाना बन गया तो फिर हम आ गए अपना डिनर करने के लिए। मतलब हस्बैंड आए, उनको मैंने चाय वगैरह दिया, चाय वाय पी लिए। फिर मैं साथ में मैंने दाल चावल भी बनाया और चपाती भी। प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।